हेलो क्यूटीज, वोलकुम बैक तो मैं चैनल, ब्लेंक आर्मी इस फिल्मी फैन फिक्षिन तो चलिए अब बढ़ते हैं हमारी न्यू स्टोरी के लास्ट पार्ट की तरफ उमीद है आप सबको पसंद आएगा और हाँ, अगर प्रिवियस पार्ट नहीं देखे हैं तो दिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, प्लिज देख लो और हाँ, ये स्टोरी एक बार रिट सरूर कर लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ऊके रिट कर के देखो, बहुत मज़ा आएगा तो अब फाइनली बरही जाते हैं आगे आंटी के जाने के बाद हमारा इबो गुसे में अब जान की तरफ घूर रहा था जरा फिर से कहोगे तुमने अभी अभी क्या कहा था तुम चाहते थे के आंटी कुछ दिन और यहां रह जाए और मुझे कुछ दिन और ऐसा परिशान होना परे जान कहता है ऐसा नहीं है मैं चाहता था कि वो हमारे साथ रहे मैं उन्हें बहुत पसंद करता हूँ वो कितनी अच्छी है इबो जान की तरफ एक पिलो फेक कर मारता है पर जान इबो का आर्म पकर कर उसे अपने तरफ खीच लेता है फिर इबो जान के पास बैठ गया वो दोनों एक दूसरे की आँखों में ही देख रहे थे जान कहता है मुझे तुम्हे कुछ कहना है इबो कहता है हाँ कहो जान इबो का आर्म छोड़ देता है और कहता है नहीं कुछ नहीं जान खरे हो जाता है और कमरे से बाहर निकलाता है कुछ देर बाद इबो अपना हैर कॉम कर रहा था फिर वो जान की तरफ देखता है जो काफी टेंस्ट लग रहा था इबो पूछता है जान क्या हुआ जान कहता है ये स्क्रिप्ट की बात है इबो कहता है तुम मुझसे कह सकते हो हो सकता है मैं तुम्हारी कुछ मदद कर सकू जान कहता है हम् डिरेक्टर जाते है मैं एक रोमेंटिक स्क्रिप्ट लिखू पर मुझे इसके बारे में कोई knowledge नहीं है ईबो कहता है seriously? जान कहता है हाँ वो मैं कभी किसी relationship में नहीं रहा मेरा कभी कोई girlfriend भी नहीं था तो मुझे प्यार के बारे में कुछ नहीं पता ईबो कहता है पर क्यों नहीं? मतलब तुम काफी handsome हो जान कहता है मुझे इन सब में कोई interest नहीं था तो मैंने किसी को अपने करीब नहीं आने दिया ईबो कहता है ओ फिर जान कहता है तुम तो एक relationship में थे ना क्या तुम मुझे कोई tip दे सकते हो? ईबो कहता है हम एक love story में दो लोग किसी तरह बस मिलते हैं फिर उन दोनों को प्यार हो जाता है फिर वो दोनों एक दूसरे को समझने लगते हैं पर ये जरूरी नहीं है कि हर किसी की जिंदेगी में happy ending हो कुछ रिष्टे तूट भी जाते हैं कभी कभी जूर भी जाते है जान कहता है ईबो अगर मैंने ऐसा कुछ लिख दिया तो शायद डिरेक्टर मुझे लाथ मार कर निकाल देंगे कोई अच्छी storyline दो ईबो कहता है हम फिर तुम तो हमारी कहानी ही लिख दो जान कहता है हमारी कहानी हम ये बुरा आइडिया तो नहीं है थांक यू एनिटाइम अब जान डिरेक्टर के सामने बैठा हुआ था डिरेक्टर कहते है श्याव जान जहां तक मैं जानता हूँ तुम कभी किसी relationship में नहीं थे और तुम्हें लव लाइफ के बारे में कुछ भी नहीं पता तो मैंने decide किया जान कहता है सरसर ऐसा मत कीजे मेरे पास एक storyline है मैं आपको disappoint नहीं करूँगा डिरेक्टर कहता है तुम बस मेरा वक्त बरबात कर रहे हो मुझे यह जाब किसी और को देना चाहिए ठीक उसी वक्त इबो वहाँ आया और वो डिरेक्टर से कहता है हलो डिरेक्टर मैं वांग इबो शयाव जान का उमेगा और हमारी love marriage हुई है हम एक दूसरे को बहुत प्यार करते हैं और मैं आपको reassure करता हूँ फिर भी वो बहुत लगी है कि आप उनके life partner हो इबो कहता है हाँ बिलकुल और हमें advance चाहिए डिरेक्टर कहते है no problem मैं अभी एक check लिक कर देता हूँ डिरेक्टर जान को एक check देते हैं और उसी वक्त कहते है मैं तुम पर विश्वास कर रहा हूँ मुझे disappoint मत करना मैं नहीं करूँगा ठैंक यू सर डिरेक्टर नोट करते हैं और चले जाते हैं जान इबो की तरफ मुरता है और कहता है it's a miracle डिरेक्टर जैंग ने इससे पहले कभी किसी को advance नहीं दिया पर तुम ने कहा वो मान गए इबो कहता है हम सिर्फ कागजी तोर पर married है पर फिर भी मैं तुम्हारा husband हूँ तुम कभी भी मेरी मदद मांग सकते हो मैं तुम्हारी मदद करूँगा जान स्माइल करके कहता है thank you और कुछ नहीं कहकर जान वहाँ से चला गया इबो सुचता है कि आखिर ये कहना क्या चाहता है थोरी देर बाद इबो टीवी देख रहा था और जान वहाँ आया जान कहता है मुझे कुछ जरूरी काम है आने में देर हो जाएगा इबो ओके कहता है जान स्माइल करके चला गया फिर इबो के पास उसकी आन्टी वॉंग में का कॉल आया वॉंग में पूछती है क्या वो हर्बल पाउडर काम कर रहा है जो उन्होंने दिया था इबो मन में कहता है मैंने तो वो फेक दिया इबो कहता है हाँ आन्टी वो लगबग खतम होने वाला है वों में कहती है बहुत अच्छी बात है इबो अपने हस्बिनट का खयाल रखना वो बहुत अच्छा इंसान है तुम्हें उससे अच्छा और कोई मिल ही नहीं सकता उसकी कदर करना इसके पास ना गोल्डन हार्ट है इबो कहता है हाँ आउंटी मुझे पता है फिर आंटी कहता है ठीक है हम बाद में बात करते है तुम्हारे डैट बुला रहे है कॉल कट होने के बाद ये वो सोचता है आंटी सही कह रही थी उसका दिल सोने का बना है मैं उसके साथ लगबग 10 दिन से रह रहा हूँ पहले मुझे लगता था कि वो बहुत अनॉइंग है मैं बस उससे दूर रहना चाहता था पर अब सब कुछ बदल गया है अब जब वो थोड़ी देर के लिए मुझसे दूर है तो मैं उसे मिस कर रहा हूँ ठीक उसी वक्त डॉर बेल बच गया इबो सोचता है कि वो वापस आ गया इबो एक्साइटेड था वो जाकर दर्वाजा खोलता है पर सामने हाउशोआन था हाउशोआन कहता है हाई इबो कैसे हो तुम तुम यहां क्या कर रहे हो अफ़कोर्स मैं तुम से मिलने आया हूँ तुमने मुझे ढूंडा कैसे हाउशवान कहता है ये बहुत इजी था मैं तुमारे घर गया था और तुमारे आंटी को कहा कि मैं तुमारे हस्बेंट का फ्रेंड हू मैंने उनसे अड्रेस मांगा और उन्होंने दे दिया ठीक उसी वक्त जान अपने हाथों में वाइट रोजस का एक बकेट लेकर घर आया जान दिवार के पास खरे होकर उन दोनों की बाते सुन रहा था एबो कहता है तुम्हें यहां आने की कोई जरूरत नहीं थी हाउशवान कहता है क्यों नहीं बेबी इतना रूट भी मत बनो मैं तुम्हें बहुत मिस कर रहा था जान गुस्से में अपने दाथ पीस देवे वहाँ से चला गया एबो कहता है यहां से दफा हो जाओ मैं तुम्हें अभी कभी देखना भी नहीं चाहता मैं आल्रेडी मैरेड हूँ और मैं अपने हस्बेंट से बहुत प्यार करता हूँ हाउशवान कहता है नहीं बेबी ऐसा नहीं हो सकता तुम सिर्फ अपने फीलिंग्स को लेकर कन्फ्यूज़ हुए हो तुम सिर्फ मुझ से प्यार करते हो मैं तुम्हारी फैमिली को सब कुछ सच सच बता दूँगा अब मैं तुम्हें इस अजनबी के साथ नहीं रहने दूँगा इबो कहता है एक्स्क्यूज मी वो कोई अजनबी नहीं है वो मेरे हस्बेंड है और मैं उनके साथ बहुत खुश हूँ मुश्किल गरी में जब तुम भाग गए थे तब उसने मेरा हाथ थामा हाउश्वान इबो का हाथ पकरने की कोशिश करता है इबो उसका हाथ फॉरण जटक देता है और कहता है यहाँ से दफा हो जाओ मैं तुम्हें अपने जिंदगी में वापस नहीं चाहता मेरे हजबन तुमसे बहुत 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 ज़ादा बेटर है हाउश्वान कहता है बेबी प्लीज एक बार मेरी बात सुन तो लो इबो हाउश्वान के मुँपे दरवाजा बंद कर देता है इबो चेर पर बैट कर जान का इंतिजार करने लगा हाउशवान अभी भी इवो का नाम चिला रहा था और दर्वाजे पे ठक-ठक किये जा रहा था पर इवो ने उसे बिलकुल इग्नोर किया कुछ देर बाद हाउशवान वहाँ से चला गया लगभग ग्यारा बजे जान घर वापस आया इवो कहता है जान फ्रेश हो जाओ मैं तुम्हारे लिए डिनेर बना देता हूँ जान सिंप्ली नोट करता है वो लोग बस साइलेंस में खाना खा लेते हैं फिर जान अपने कमरे में चला गया इवो को उसने एक बार गुड़ नाइट विश भी नहीं किया इवो साइ करता है और काँच पे सो जाता है अगले दिन इवो जान के पास आया जान पीसफुली सो रहा था पर इवो उसे जगाने लगा जान सलिपी टॉन में कहता है क्या हुआ इवो जान उट जाओ ड़ाट हमें घर बुला रहे है जान लेजिली उठता है और बातरूम जाता है फ्रेश होने चिरैन, हाउशुआन और वांग में लिविंग रून में बैठे वे थे ये हाउशुआन फिर आ गया इसने कहीं सब कुछ बता तो नहीं दिया ओ नो जान और इबो वहाँ आएं चिरैन और वांग में को ग्रेट किया इबो पूछता है हाउशुआन तुम यहां क्या कर रहे हो हाउशुआन कहता है इबो मैंने पूरी सच्चा ही तुम्हारी फैमली को बता दिया है और अब सबने डिसाइड किया कि अब हम फाइनली साथ रह सकते है वांग में जान से पूछती है कि यह लरका आखिर बोल किया रहा है जान अभी भी चैर पर बैठा हुआ था अपनी नजरे जुकाएं वंग में कहती है son-in-law ये लड़का कह रहा है कि तुम लोगों की शादी ज्यूटी है तुम शान्त क्यों हो कुछ तो कहो जान कहता है ये सच है हाउशवान कहता है अंकल अब आप डिसीशन ले लीजे सब कुछ तो क्लियर हो गया है चिरैन कहता है तुम चुप रहो और तुम तुमारी हिम्मत कैसे हुई हमसे जूट बोलने की इबो मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम हमारा भरोसा तो रोगे इबो कहता है father चिरैन कहता है चब मैं तुम से कुछ नहीं सुनना चाहता जान कहता है अंकल अगर आप पुरा नहीं मानोगे तो मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ आप और इबो आप दोनों को ही एक दूसरे पर बिलकुल भरोसा नहीं है अगर ईबो को आप पे भरोसा होता कि आप उसके पसंद के अलफा को इंकार नहीं करोगे तो वो घर से नहीं भागता और आपने भी कभी ईबो पे भरोसा नहीं किया बच्चे गल्टी करते हैं और वो ये भी यकीन करते हैं कि उनके पैरेंस उनके साथ हमेशा रहेंगे चाहे सिचुएशन कितनी भी मुश्किल हो मेरे पास माता पिता नहीं है मैंने उन्हें बच्पन में ही खो दिया था इबो के पास तो फादर है पर मुझे लगता है कि वो भी और्फन्स की तरहा ही रहता है आपने इबो पे कभी भरोसा नहीं किया तो ये भरोसा शब्द आपके मुझे अच्छा नहीं लगता चिरैन कहता है तुम सही हो बेटा, तुम सही हो, मैं अच्छा पिता नहीं बन पाया मैं गिल्टी हूँ और अब इबो जो डिसाइट करेगा, मैं उसे एक्सेप्ट कर लूँगा मैं उसकी डिसीजिन को रिस्पेक्ट जरूर दोंगा हाउशवान कहता है वो मुझे ही चुनेगा, वो मुझसे प्यार करता है इबो कहता है मैं जान को चुनता हूँ हाउशवान गुसे में इबो की तरफ देखता है दूसरी और जान इबो की तरफ बहुत प्यार से देख रहा था आंठी कहती है, ये best decision है, इबो, मैं तुम्हारे साथ हूँ और मेरे blessings भी हाउश्वान कहता है, नहीं, ये नहीं हो सकता, इबो तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते चिरेन कहते है, इसी वक्त मेरे घर से निकल जाओ नहीं, मैं नहीं जाऊंगा चिरैन हाउशवान को मारने ही वाले थे पर मिस्स कर दिया और कहा इस टाइम मैंने मिस्स कर दिया पर अगली बार नहीं करूँगा अब हाउशवान दोड़ने लगा चिरैन अपनी वाइब को जमीन पर हिट करते है अब हाउशवान दूर भाग गया जान और इबो हस पड़ते हैं साथ ही मैं भी जान इबो को हग कर लेता है और कहता है I love you इबो इबो भी कहता है I love you too जान वो दोनों किस करने ही वाले थे कि किसी का गला ठीक करने की आवाज सुनकर रुख गए आंटी कहती है तुम दोनों कमरे में जाओ बरों के सामने कुछ भी इनाप्रोप्रियेट नहीं कर सकते तुम लोग जाओ जान कहता है सौरी आंटी जान ही वो को अपने तरफ खीच लेता है और दोनों कमरे में जाते है फिर जान दर्वासा बंद करता है वो सब करने के लिए आप सब तो समझी गए जान क्या करेगा वांग में कहती है ये दोनों मैं चाहती हूँ या दोनों हमेशा खुश रहे चिरान कहते हैं मैं भी फिर जिरान अपने कमरे में चले गए और वांग में दूसरी तरफ अपने कमरे में चली गई क्योंकि वो दोनों सीनफुल आवाजें नहीं सनना चाहते थे तो माई क्यूटीज बताओ आप सब को ये क्यूट सी लबी डबी सी स्टोरी कैसे लगी मुझे तो बहुत जादा मज़ा आया बहुत पसंद आया मैं हमेशा सी ऐसी स्टोरी एक्स्पलेइन करना चाहती थी बही मुझे तो बहुत जादा मज़ा आया उमीद है आप सबको भी अच्छा लगा हो अगर सच में अच्छा लग गया तो एक लाइक तो करी दो प्लीज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है बहुत मज़ा आएगा रीट करके देखो आप सबको तो पता है ना मैं कितनी सारी गलतिया करती हूँ और फिर उसे एडिट करने में जान निकल जाती है फिर भी दस बारा मिस्टेक्स तो रहे जाते हैं सौरी क्यूटीज मेरे वज़े से आप लोगों को बहुत परिशानी होती होगी पर मैं अभी भी सीख रही हूँ उमीद है कभी अच्छा कर पाऊंगी मैं स्वीट स्वीट क्यूटीज मिलते हैं एक और ब्यूटिफू स्टोरी के साथ तब तक के लिए बबाई क्यूटीज बाई बाई बाई